Hello friends, Monu Tutorials Academy में आपका स्वागत है। आज की इस video में पढ़ने वाले हैं Experiment, ठीक है। तो हमारे जो Experiment का नाम है to study about staining of frozen section. हम Frozen सेक्शंस की स्टेनिंग किस तरीके से करते हैं उसके बारे में आज की इस video में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। सो इसका प्रिंसिपल है, when the tissue is, uh, frozen, the water in the tissue freeze as ice and, uh, cut as embedding medium. तो बेसिकली क्या होता है कि फ्रोज़न का मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो ये जानिए कि बिल्कुल ही ठोस बर्फ़ में उसको फ्रीज़ कर देना, ठीक है। तो टिश्यू को क्या किया जाता है, फ्रोज़न किया जाता है, ठीक है। उसके बाद उसको कट किया जाता है जिस तरीके से हम एम्बेडिंग करते हैं मीडियम की। So the consistency of the block can be changed by alternative temperature of the block. So these frozen blocks are then cut by freezing microtome and cryostat. तो इसके लिए अलग से माइक्रोटोम जो यूज़ किया जाता है वो माइक्रोटोम है आपका freezing microtome and cryostat microtome. तो ये दो तरह के जो माइक्रोटोम है बेसिकली Frozen सेक्शन से उसको कटिंग के लिए यूज़ करते हैं। तो माइक्रोटोम्स की video बनी हुई है फ्रेंड्स, आप ज-, जाकर देख सकते हैं तो कितने प्रकार के माइक्रोटोम्स यूज़ होते हैं HISTOPATHOLOGY में और किस किस तरह कौन कौन से किस काम के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। ये सारी एक्सप्लेनेशन video में दी हुई है। हम बात करते हैं पर्पस की। तो बेसिकली हमारा पर्पस क्या है, जो Frozen सेक्शन है उसके स्टेनिंग का हमारा पर्पस क्या है। सो रैपिड डायग्नोस, आप जानते हैं कि जब आपको कुछ डायग्नोस करना होता है, आपके पास जो स्पेसिमेन आता है, टिश्यू स्पेसिमेन आता है, तो उसको डायग्नोस करने के लिए ही आप क्या करते हैं, अ, उसका Frozen सेक्शन करते हैं और उसके बाद उसको डायग्नोस करते हैं, ठीक है। सो अर्जेंट ऑपरेटिव बायोप्सी, अगर अर्जेंट ऑपरेटिव बायोप्सी है, बहुत ही अर्जेंट रिक्वायर्ड है, तो उस केस में क्या है कि ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। इम्यूनोहिस्टोकेमिस्ट्री, उसको इम्यूनोहिस्टोकेमिस्ट्री में यूज़ करते हैं। इम्यूनोफ्लोरेसेंस, ठीक है, it is essential technique for the demonstration of fat and lipids. तो बेसिकली क्या होता है, जो इम्यूनोफ्लोरेसेंस जो होता है हमारा, ये क्या होता है बेसिकली एसेंशियल एक टेक्निक है जिसके अंदर हम फैट और लिपिड्स को डेमोन्स्ट्रेट करते हैं, ठीक है। Required for neurological tissue, neurological tissue, अ, भी इसमें रिक्वायर होती हैं, ठीक है। रिएजेंट्स की बात करें तो सबसे फर्स्ट हमारा रिएजेंट है एसीटोन एंड फॉर्मल्डिहाइड, ठीक है। तो हमारे पास जो होता है बेसिकली जो टिश्यू है, ठीक है, आपका ऐसे, अ, फॉर्मल, फॉर्मलिन में आता है या एसीटोन, तो फॉर्मल्डिहाइड और एसीटोन आपका रिएजेंट है जो आपको होना चाहिए। हैरिस हेमेटोजाइलिन स्टेन, तो हैरिस हेमेटोजाइलिन स्टेन है वो भी आपके पास होना चाहिए। कंपोजिशन क्या होनी चाहिए इनकी, हेमेटोजाइलिन 1 ग्राम होगा, अल्कोहल 100 एम एल होगा, जो अमोनियम एलम है वो आपका 20 ग्राम होगा, डिस्टिल वाटर आपका 200 M L and mercuric oxide है 0.8 ग्राम, ठीक है। तो आप जब लैब में जब भी आप Experiment करते हैं तो आप अपने रिएजेंट की लिस्ट बनाते हैं कितना कितना क्वांटिटी आपको लेना है, ठीक है। आपका थर्ड में आता है 0.5% ऑफ सोडियम बोरेट, ठीक है, सोडियम बोरेट भी लेंगे आप, 70% इथाइल अल्कोहल लेंगे, 1% अल्कोहलिक इओसिन लेंगे एंड सिक्स था हमारा जाइलिन, ठीक है। तो ये सारा आपका था रिएजेंट जो आपको Experiment के अंदर लेना है। प्रोसीजर की बात करते हैं।
तो प्रोसीजर में आपका फर्स्ट स्टेप जो होता है, fix section in acetone and formal alcohol for 15 to 20 seconds. तो आप क्या करेंगे, पहले तो सेक्शन को, जो आपने सेक्शन कट किया है उसको एसीटोन या फिर फॉर्मल अल्कोहल में 15 से 20 सेकेंड के लिए फिक्स करेंगे, रखेंगे, ठीक है। प्लेस इन अ वाटर, अब आप उसको किसमें, वाटर में प्लेस कर देंगे। फिर उसके बाद वाटर में प्लेस करने के बाद place in a Harris hematoxylin for 1 to 2 minute. फिर उसके बाद कहाँ प्लेस करेंगे आप सेक्शन को, हैरिस हेमेटोजाइलिन स्टेन में, ठीक है। हैरिस हेमेटोजाइलिन स्टेन होता है हमारा, जो हमने अभी रिक्वायरमेंट में लिया है, रीजेंट रिक्वायरमेंट में। Wash in running tap water 5 to 10 second with agitation. Agitation के साथ आपको क्या करना है, रनिंग टैप वाटर में 5 से 10 सेकेंड के लिए वॉश करना है। सो, उसके बाद हमें करना है, डिप करना है इसको 0.5 सोडियम बोरेट जो हमने लिया है, सोडियम बोरेट के अंदर अनटिल ब्लू, जब तक कि वो ब्लू ना हो जाए, ठीक है। Place in 20% alcohol 5 seconds के लिए। फिर उसके बाद जब आप सोडियम बोरेट में उसको डिप कर देंगे, कलर आ जाएगा। एंड then क्या करेंगे आप उसको अल्कोहल 20% अल्कोहल में डिप कर देंगे, प्लेस कर देंगे, ठीक है, 5 सेकेंड्स के लिए। आप फिर काउंटर स्टेन अप्लाई करेंगे in 1% alcoholic eosin 1 to 2 dip, ठीक है। फिर डिहाइड्रेट करेंगे 80%, 90%, 100%, ओके। क्लियर करेंगे जाइलिन से। फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, माउंट करेंगे इन अ परमाउंट। तो बेसिकली ये जो स्टेप है, ये प्रोसीजर है फ्रेंड्स, जो भी सेक्शन कटिंग आप करते हैं उनका एक प्रोसीजर होता है, किस तरीके से आप टिश्यू को हैंडल कर रहे हैं, टिश्यू सेक्शन को हैंडल कर रहे हैं, ठीक है। टिश्यू को हैंडल किया जाता है एंड then उसकी स्लाइड बनती है, आप उसको माइक्रोस्कोप में ऑब्जर्व करते हैं स्टेन करने के बाद। यहाँ पे कुछ ऑल्टरनेटिव्स भी हैं, ऑल्टरनेटिव्स हम डिस्कस करेंगे इस Experiment में। So stain with Harris hematoxylin for 3 to 10 minutes depending upon the age of stain. Stain की जो एज है, मीन्स की जो इसकी एक्सपायरी है, अगर ज़्यादा पास है तो आप इसको ज़्यादा टाइम तक स्टेन करेंगे। अगर ये न्यू है, न्यूली, अ, मैन्युफैक्चर है, तो आप इसको जितना टाइम है उतने टाइम तक यूज़ करेंगे, ठीक है। ये ऑल्टरनेटिव्स हैं। So wash in running tap water, आप जब भी इसको वॉश करेंगे रनिंग टैप वाटर में, dip in ammonia water, the section will change the blue colour. जब आप इसको अमोनिया वाटर में डिप करते हैं सेक्शन को तो वो कलर चेंज हो जाता है, ठीक है, ब्लू कलर में हो जाता है। Wash and counter stain with eosin, जब आप, अ, वॉश करते हैं काउंटर स्टेन के साथ इओसिन के साथ करेंगे, ठीक है। डिहाइड्रेट, स्टोर एंड माउंट, उसको डिहाइड्रेट करेंगे, स्टोर करेंगे, माउंट करेंगे, ठीक है, सेक्शन को। तो जो सेक्शन कटिंग हो रही है यहाँ पे, बेसिकली बात क्या है यहाँ पे, सेक्शन कटिंग की है, उसको स्टेन करने की है। जब आप उसको स्टेन करेंगे उसकी स्लाइड बनेगी, ठीक है।
स्लाइड बनने के बाद क्या होगा, उसको माइक्रोस्कोप में ऑब्जर्व किया जाएगा। माइक्रोस्कोप में ऑब्जर्व करने के बाद पता चलता है कि बेसिकली उसका एक्चुअल में रीज़न क्या था, ठीक है। जो भी आपकी बायोप्सी आती है या ऑटोप्सी आती है, जो भी है वो सारे के सारे सैंपल्स क्या है आपके HISTOPATHOLOGY में आते हैं। तो ये था हमारा फ्रेंड्स स्टेनिंग ऑफ जो आपका Frozen सेक्शन है उसकी स्टेनिंग किस तरीके से करते हैं। तो हमारा Experiment फ्रेंड्स ये भी फिनिश होता है। अगर इसके रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन है आपका, अदर कोई टॉपिक है तो comment box में लिख सकते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much.